इसमें क्वेश्चन ट्वेंटी है, Assertion (A) है the ratio in which the line segment joining two minus three and five six internally divided by x axis is one ratio two. तो जिस रेशियो में line segment जो कि दो पॉइंट है यहाँ पे टू माइनस थ्री और फाइव सिक्स को ज्वाइन करता है, उसको जो है ना x axis internally divide कर रहा है वन रेशियो टू में। माने यहाँ पे M one ratio M two दिया हुआ है वन रेशियो टू। तो हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है M one ratio M two को। तो देखिए यहाँ पे हमने पॉइंट ए और बी के रूप में इसको लिखा है, तो यहाँ पे टू माइनस थ्री हो गया और फाइव सिक्स हो गया। इसको ये जो line segment ए बी है इसको x axis जो है ना डिवाइड कर रहा है, तो x axis पे जो वाई कोऑर्डिनेट होता है उसका वैल्यू जीरो होगा। तो मान लीजिए एम पे ये दोनों को डिवाइड कर रहा है और यहाँ पे वाई जीरो है, तो यहाँ पे वाई का फार्मूला होता है M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two. ठीक, अब यहाँ पे वाई जीरो है, एम वन एम वन ही रहेगा, वाई टू जो है ना यहाँ पे सिक्स है तो ये सिक्स हो जाएगा, प्लस एम टू जो है ना एम टू ही रहेगा, वाई वन यहाँ पे माइनस थ्री है तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, divided by M one plus M two. अब M one plus M two का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो ये जीरो से मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो zero equal to six M one minus three M two. इसको हम लोग ट्रांसफ़र करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एम टू माइनस का प्लस हो जाएगा equal to six M one. अब यहाँ पे M one upon M two करेंगे तो इक्वल टू होगा थ्री डिवाइडेड बाई सिक्स, ठीक है ना, सिक्स इधर आ जाएगा, एम टू उधर चला जाएगा, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो यहाँ पे क्या मिला हम लोगों को वन रेशियो टू। ठीक है, अब क्वेश्चन में देखते हैं। अब क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे ये दिया हुआ है वन रेशियो टू, बिल्कुल Assertion ट्रू है। Reason बताता है as formula for the internal division is M x two plus N x one divided by M plus N. जो हमने एम वन एम टू लिया है उसको यहाँ पे एम और एन ले रहा है, M Y two plus N Y one divided by M plus N. तो देखिए बिल्कुल Reason भी एकदम ट्रू है और Reason जो है ना Assertion को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, इसीलिए इसका Assertion (A) होगा कि both Assertion (A) and Reason R are true and Reason R is the correct explanation of Assertion (A).